दोस्तों, nda का रिटन एग्जाम बहुत सारे बच्चे क्लियर नहीं कर पाते हैं और बच्चों को लगता है कि यही अकेला एक एग्जाम है जिसके थ्रू वो डिफेंस सर्विसेज में एंट्री मार सकते हैं। तो दोस्तों, टीईएस एंट्री होती है ग्रेड 12 लेवल के लिए, टेक्निकल एंट्री स्कीम। इसमें ग्रेड 12 में जैसे ही बच्चा पास होता है तो यहां पर आप एक ऐसे एग्जाम का फॉर्म भरते हैं जहां पर रिटन एग्जाम होता ही नहीं है। जी हां, बिना रिटन एग्जाम के डायरेक्ट एंट्री आपकी ssb interview में होती है। तो कई लोगों को यह भ्रांति रहती है, यह मिथ रहता है कि भाई हम अगर डायरेक्ट टीईएस के थ्रू जाएंगे तो इस वाले ssb को क्लियर करना, क्रैक करना बहुत मुश्किल होता है, टफ होता है। तो मैं आपको बहुत क्लियरली बता दूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्क्रीनिंग के बाद बिल्कुल सेम प्रोसीजर है, उतना ही इसमें आपके चांसेस है सिलेक्ट होने के जितने nda में होते थे। इसमें एक बहुत बड़ा फायदा है कि इसमें बिना रिटन एग्जाम दिए आप डायरेक्ट ssb में बैठते हैं और रिकमेंड हो सकते हैं। अभी कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनका टीईएस में भी सिलेक्शन हो जाता है और nda में भी सिलेक्शन हो जाता है। और मैं बता दूं आप लोग को कि टीईएस एंट्री का फॉर्म जो होता है वो लगभग लगभग नवंबर दिसंबर में आता है। कृपया करके इस फॉर्म के बारे में थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा, सेट करके रखिएगा कि इसको भी आपको फॉर्म भरना है, क्योंकि बहुत अच्छी एंट्री है ये। वैसे ही नेवी की भी एक एंट्री होती है जिसमें कि आप लोगों को डायरेक्ट कॉल किया जाता है ssb के लिए। तो ये कुछ एंट्रीज होती हैं जो कि nda से आपको ज्यादा आसानी से ssb में एंट्री दिला सकती हैं। और आप लोगों को पता है कि SSB is all about your psychological strength and psychological aptitude. तो स्ट्रेंथ, एप्टीट्यूड एक ssb से नहीं बनता। आप ssb जाएंगे, वहां बहुत कुछ आपके ड्रॉबैक्स रहेंगे, बहुत कुछ आपकी स्ट्रेंथ रहेगी, हम उस पर काम करेंगे तो हो सकता है कि दूसरा ssb हम अच्छा दें। तो ये आपके लिए भी एक एक्सपीरियंस की बात होती है। इसीलिए आप लोग कोई भी फॉर्म ना छोड़ें। डिफेंस में अगर आपको जाना है तो मल्टीपल पोजीशन के लिए मल्टीपल फॉर्म्स को देते रहिए। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।